अच्छा जी, AI का दौर दौरा है और आपको सभी को पता है कि AI यानी कि artificial intelligence दुनिया में छा रही है, छाई हुई है और फ्यूचर आने वाला है और इसी चीज़ का फ्यूचर है सारे का सारा। कुछ नई updates हैं जो रिसेंटली datascience की दुनिया में आई हैं। सबसे पहली चीज़ ये है कि ChatGPT ने अपने इंटरफेस के अंदर कस्टमाइजेशन का एक फंक्शन ऐड कर दिया, which I am going to show you. उससे क्या होगा कि आप अपने रोबोट को पहले से तैयार कर सकते हैं कि प्लीज आप इस तरीके से मुझे आंसर दीजिए, ठीक है, क्योंकि रोबोट जो है वो लखनऊ का बना हुआ है, so we need to talk in a nice way. By the way, मैं आपको अभी दिखाता हूँ, ये फंक्शन यूरोप के अंदर तो मौजूद नहीं है, बट, uh, यूरोप और यूके के अंदर, लेकिन ये पाकिस्तान और बाकी दुनिया के अंदर मौजूद है। आप कहाँ से इसे एक्सेस कर सकते हैं, just give me one second, I am going to show you and then we will see कि ये किस तरीके से हमें हेल्पफुल साबित होगा, uh, to utilize the power of ChatGPT. Just a minute. अच्छा जी, ये स्क्रीन आपके सामने शेयर हो रही होगी। ये मैंने वीपीएन यूज किया हुआ है। बाय द वे, वीपीएन किस तरीके से यूज होता है, आपके पास ये ओपेरा ब्राउजर है। ओपेरा ब्राउजर के अंदर एक बिल्ट इन फंक्शन होता है वीपीएन का। आप बटन पे क्लिक करें, अमेरिका या किसी भी कंट्री का आप वीपीएन यूज कर सकते हैं। तो यूजुअली जितनी भी AI की ऐप्स हैं वो अमेरिका में तो चलती चलती हैं, कहीं और पे चले ना चलें। तो ये फ्री में आपको ओपेरा ब्राउजर जो है वो वीपीएन देता है। एक छोटा सा ब्राउजर इंस्टॉल करने से आप काफ़ी टूल्स जो है उन्हें यूटिलाइज कर सकते हैं। फिर आपने क्या करना है, आपने यहाँ पे क्लिक करना है, अपना जो प्लस का अकाउंट है उस पर यहाँ पे चले जाना है। आपने फिर, अ, सेटिंग पे जाना है, बेटा फीचर्स के अंदर आपने कस्टम इंस्ट्रक्शन को क्लिक कर लेना है। तो ये कस्टम इंस्ट्रक्शन आई, ये गई, ये आई, ये गई। वो जैसे नीरू बाजवा कहती है ना, मैं देखा मैं नहीं देखा, है मैं देखा मैं नहीं देखा, तो ये वही, ये आई ये गई, ये आई ये गई, ठीक है। तो यहाँ पे आपके पास कस्टम इंस्ट्रक्शंस आ गई हैं। कस्टम इंस्ट्रक्शन के बाद आप यहाँ पे क्लिक करें, इस जगह पे आप कस्टम इंस्ट्रक्शंस दे सकते हैं। कौन सी custom instructions? What would you like ChatGPT you to know about you to provide better response? यानी कि आप उसको एक दफा ही बता दो कि भाई मैं ये हूँ, मुझे ये आंसर चाहिए। तो यू शुड, या ChatGPT को बता दें कि how would you like ChatGPT to respond. उसको बताएं कि आप deeplearning इंजीनियर हो भाई, तू सॉफ्टवेयर इंजीनियर है, तुझे पता है सारे के सारी datascience का, तुझे ये भी कॉन्सेप्ट पता है, ये भी कॉन्सेप्ट पता है, ये भी कॉन्सेप्ट पता है। 1500 करेक्टर्स के अंदर आप उसे बता सकते हैं, ठीक है, ये वाली चीज भी और ये वाली भी। सो आफ्टर दैट आपका ChatGPT आपको उस तरीके से आंसर देना स्टार्ट हो जाएगा। इट वाज रिसेंट अपडेट और ये इनेबल्ड फॉर न्यू चैट अगर आप करना चाहें तो इट्स फाइन, अदरवाइज आप अपने तरीके से इनको रख सकते हैं। So this is custom instruction जो आपको आना जरूरी है। ChatGPT की, अ, जो अपडेट रिसेंट है वो ये वाली है।
अगली अपडेट जो है, अगली अपडेट है जनाब AI news के अंदर, वो है आपका बिंग AI। ओहो क्या कमाल कर रहे हैं ये लोग। बिंग AI वाले इस वक्त दुनिया में जैसे आगे जा रहे हैं, बहुत मुश्किल है किसी और ऐप का या माइक्रोसॉफ्ट के अलावा किसी और, अ, चीज़ का इतना ग्रो करना। बट अलग बात है कि लोग इसे यूटिलाइज नहीं करते, but I am going to show you किस तरीके से ये हेल्पफुल साबित होता है। ये मेरे पास माइक्रोसॉफ्ट का एज ब्राउजर है, जिसे हम जब भी विंडो करते हैं इसे सबसे पहले इस बेचारे को बंद करते हैं कि ले भी तू डिफॉल्ट ब्राउजर नहीं है, असी नहीं तेनू बुलांदे। तो ये बेचारा वो वाला ब्राउजर है। What you need to do, just simply install this. ये बिंग का बटन जो आ रहा है कॉर्नर पे, इस पे क्लिक करें। क्लिक करने के बाद आपके पास ये पूरे का पूरा चैट इस तरीके से ओपन हो जाएगा, ठीक है। राइट साइड पे मैं इसे बंद करता हूँ, यहाँ पे क्लिक करता हूँ, मैं इसको क्लीन करता हूँ जो मेरे क्वेश्चन थे। ये देखें, ये मैंने क्लिक किया, ये मैंने नहीं किया, ये मैंने क्लिक किया, ये मैंने नहीं किया। तो इस तरीके से आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे जो सबसे बड़ा फंक्शन इस वक्त आया वो ये बटन है, ऐड एन इमेज। तो यार इस, इसको उठा के कोई भी इमेज दे दो, ये आपको उसका कोड दे देगा। आप यहाँ पे इमेज दें कोई भी, अच्छा चलो इमेज नो छोड़ो, यूआरएल दे दो उसका, इमेज का यूआरएल दे दो और उसे बोलो ऐसा मुझे परफॉर्म करके दे। मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ, यहाँ पे फॉर एग्जांपल मैं लिखता हूँ, अ, स्कैटर प्लॉट। मैं सिंपल एक एग्जांपल देता हूँ आपको। मैं यहाँ पे इमेजेस में गया हूँ, इस पे मैंने क्लिक किया, अ, let me see, copy image address, कहाँ गया, कहाँ गया, कॉपी इमेज लिंक, यही होगा। यहाँ पे मैं इसे पेस्ट करता हूँ। Can you show me code for this image to be created in Python? हुण भैड़ी ना करावे। अक्सर औकात AI के एल्गोरिथम ऐसे भी मसले कर देते हैं कि तुसी पढ़ान लगे हो तो उदों चलना नहीं है, अग्गे पीछे चलते रहना। ये वो हिसाब है, आगे पीछे घर वाले सारे बच्चे ठीक रहते हैं, जब कोई मेहमान आ जाता है फौरन बदतमीजियों पे उतर आते हैं। By the way it's a nice thing, कुछ नहीं हुआ। आप देखें सिंपली क्या किया, उसको मैंने एक प्लॉट दिया, उसको बोला कि यार इसके मिलता जुलता मुझे कोड दे दे। ऑब्वियसली ये हंड्रेड परसेंट करेक्ट नहीं होगा, but it can give you some kind of basis. तो अब आप स्टार्ट करें कोई एक और चीज। फॉर एग्जाम्पल, अ, ये बिल्कुल अभी लॉन्च हुआ है परसों चौथ, तो अक्सर औकात मैंने एक इसको बड़ा कम्प्लेक्स प्लॉट दिया था आज, क्योंकि जाहिर बात है पहले मैं टेस्ट करता हूँ फिर इसे यूटिलाइज करता हूँ। सो समटाइम्स आपको ये प्लॉट जरूर बना देगा, लेकिन एग्जैक्ट सेम नहीं बना के देगा, क्योंकि इसमें इतनी पावर नहीं है कि हर पॉइंट का डेटा उठाए। ये आपको एक स्कैटर प्लॉट जरूर बना के देगा, लाइन भी देगा, लेकिन हर पॉइंट का डेटा नहीं होगा। Now I am going to do something, for example log in screen, images पे जाके लॉग इन स्क्रीन, मैं इसका इमेज लेता हूँ, uh, let me see, uh, copy image link, इसके अंदर इसको पेस्ट करते हैं यूआरएल के अंदर, ये मैंने पेस्ट किया। Now I will write for example show me HTML code for to make similar login screen for my website. Let's see. एक बंदे ने ट्विटर पे ऐसे किया था, उसको दिखा दिया था, पता नहीं मुझे दिखाता है कि नहीं दिखाता। बाय द वे ये फ्री वे है जनाब, आपके जो बीस डॉलर पच्चीस डॉलर लगते हैं महीने के, लो जनाब। और ये ऑब्वियसली काम करता है, एच टी एम एल तो काम करता ही करता है क्योंकि यू आर एल्स की बेस पे चल रहा है। बिलीव मी ये सारा कुछ काम करेगा। Just copy this and paste it. अब आप सोचें दुनिया कहाँ पहुंच गई है। तुसी फेसबुक का क्लोन नहीं बना सकते, हर एक काम हो सकता है ना, सिर्फ थोड़ी सी मेहनत की जरूरत है। अब आप जितनी भी वेबसाइट है जो आपको अच्छी लगती है, उसका कोई फंक्शन अच्छा लगता है, उसका स्क्रीनशॉट लें, इसको बोलें यार बना दे, इसने कहना अच्छा जी जो हुक्म। तो ये बिंग AI टोटली फ्री है यार, इसे यूज कर लो। माइक्रोसॉफ्ट वाले बड़े इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, मुझे नहीं उन्होंने कोई भी दिया कि मैं इनको एडवर्टाइज करूं, लेकिन अगर किसी के पास ChatGPT के पैसे नहीं है, because it's a plus plus thing is kind of expensive, Microsoft Bing बहुत आसान है, बहुत ईजी है, फ्री में GPT-4 एल्गोरिथम को यूज कर सकते हैं आप। So it's always better. Even though compose को यूज करके आप पूरे के पूरे आर्टिकल्स लिख सकते हैं, यहाँ पे ईमेल्स लिख सकते हैं, ब्लॉग लिख सकते हैं, आइडियाज लिख सकते हैं। सो दैट वाज न्यू। इसके बाद अगली AI news के अंदर मैं दोबारा वापस जाता हूं अपने ओपेरा ब्राउजर पे। आपको मैंने पहले भी बताया था, ये आपके सामने एक वेबसाइट मैंने ओपन की है क्लाउड के नाम से, क्लाउड डे भी इसे बोलते हैं। एंथ्रोपो-, Anthropic की तरफ से ये एक चैटबॉट है जो टोटली फ्री है, ChatGPT से बहुत अच्छा काम करता है। मैंने पहले भी बताया था, इसमें मैंने पूरा एक छोटा सा सॉफ्टवेयर डेवलप किया विद इन वन आवर, और तीन घंटे में मेरे ख्याल से तीन से चार सॉफ्टवेयर आप इजीली बना सकते हैं, छोटे छोटे छुटकू छुटकू सॉफ्टवेयर, मतलब उन्होंने को दही दुही मंगा सकते हो, कोई बड़े काम नहीं करा सकते तुझे। सो इतने इतने सॉफ्टवेयर। वो, वो याद है ना एक बात मैंने आपको बताई थी कि वो एक बंदे ने चिराग रगड़ा तो इसमें से छोटा सा जिन निकला है, उसे बड़े बड़े काम कही जाए, वो कहता है मैं छोटा सा जिन हूँ, मेरे से दही वगैरह मंगवा लें, इतने बड़े काम नहीं मुझे आते। तो खैर ये जो ChatGPT के बोट्स हैं, जीपीटी एल्गोरिथम के ऊपर चलती हैं चीज़ें, you can also utilize this one. अब यहाँ पे इसका सबसे बड़ा फायदा ये आप मल्टीपल फाइल्स इस पे अपलोड कर सकते हैं, मैक्सिमम पाँच दस एम बी की। तो यार जितना भी आपका डेटा माई थीसिस का पड़ा हुआ है, इधर उधर का पड़ा है और आपको नहीं पता कैसे एनालाइज करना है, इसको दे दो, इसको बोलो फलां फलां टेस्ट लगा दे, ये सारा कुछ करके देगा। So this is an also kind of new update. Opera में चलना है, इसको जरूर यूटिलाइज करें, ठीक है। And it's going to change thinking level जो आप यूटिलाइज कर सकते हैं। ओके जी, अब अगली, अगली चीज की तरफ चलते हैं, which is an other news.
जस्ट अ मिनट, मैं उसका लिंक अपने पास ओपन कर लूँ अगेन। यस जनाबे वाला, फेसबुक किसी से कम नहीं है। अगर माइक्रोसॉफ्ट आगे जा रहा है, बाकी चीजें आगे जा रही हैं, फेसबुक का अपना पेज जिसका सॉरी मेटा का अपना पेज मेटा AI के नाम से, ये बहुत बड़े-बड़े एल्गोरिथम्स फ्री में दे रहा है, ओपन सोर्स है, कमर्शियल यूज करने की परमिशन भी है। If you want to use some models commercially तो this is one of them, जिसका नाम है लैमा 2। पता नहीं दो एल क्यों लाए ने इन्होंने, बट लैमा 2, ठीक है। वर्जन 2 इसका आया, पहला जो है वो थोड़ा सा कम था, ये लैमा 2 का वर्जन है। और इसके अंदर आप बड़ी बेहतरीन तरीके से डिफरेंट मॉडल्स के आर्किटेक्चर को यूज कर सकते हैं। और प्री ट्रेनिंग टोकन 2 ट्रिलियन तक है, कॉन्टेक्स्ट आपका 1496 तक रहेगा। And these are few things जो एनएलपी के अंदर यूटिलाइज की जाती हैं। And then you can utilize this Llama model inside your algorithm very easily, ठीक है। अब यही नहीं, कहीं जाइएगा मत, अभी आपको एक और अपडेट देने वाला हूं कि आप ये कहां पे यूज कर सकते हैं लैमा मॉडल। तो अगर मैं आपको बताऊं कि एक ऐसा सॉफ्टवेयर है जिसका नाम है लैमा परप्लेक्सिटी, परप्लेक्सिटी, आप अगर इस पे जाते हैं तो जनाबे वाला Llama model like ChatGPT is on your hands, जो अभी लॉन्च हुआ है रिसेंटली, और इतनी स्पीड के साथ इस वेबसाइट पे चल रहा है, you don't need to pay for ChatGPT nowadays. ये लार्ज लैंग्वेज मॉडल है मेटा का, ठीक है। सो नाउ लेट्स स्टार्ट। मैं यहाँ पे लिखता हूँ शो मी, ये अब बेसिकली अभी रिसेंटली ट्रेंड है, तो show me for example few tips to learn datascience. Speed देखिएगा इस बंदे की, लो जनाब। हालांकि मैं वीपीएन यूज कर रहा हूँ, वीपीएन पे थोड़ी सी स्लो होती है, if you don't know about that. तो ये GPT-4 के इक्वली परफॉर्मेंस है उसकी, और स्पीड चेक करें, और टोटली फ्री है, कोई रुपया नहीं खर्च करना। परप्लेक्सिटी डॉट ए आई के नाम से आप लैब्स के साथ लिखें, ये बेसिकली परप्लेक्सिटी की तरह है और L L A M A Llama model है, ठीक है। तो आप इसको यूटिलाइज कर सकते हैं। आ, अब आगे चलते हैं। इसके अलावा अच्छा, लोग कहते हैं कि फलां मॉडल अच्छा है, फलां मॉडल अच्छा है, फलां मॉडल अच्छा है कोड में, फलां मॉडल अच्छा है तस्वीरों में। भाई आपको क्वेश्चन से ही पूछने आता है ना तो सारे मॉडल ठीक है, प्रॉम्प्टिंग आती है तो सब कुछ ठीक है, प्रॉम्प्टिंग नहीं आती तो कुछ भी ठीक नहीं है। ChatGPT क्यों आगे है? रीजन यह है कि उन्होंने प्रॉम्प्ट ऑप्टिमाइजेशन बहुत अच्छे तरीके से की है, जो मर्जी पूछो वो जवाब सही देते हैं, बेशक आप इंग्लिश की मिस्टेक्स करते रहो। सो दैट्स वाई ChatGPT, अ, एक अच्छे तरीके से परफॉर्म करता है। एक और वेबसाइट है जो रिसेंट अपडेट के अंदर है, S D K Vercel dot A I के नाम से। ये प्रॉम्प्ट आप यहाँ पे देते हैं और आप डिफरेंट मॉडल्स को कंपेयर कर सकते हैं। इसी वजह से मैंने बोला कि कौन सा मॉडल बेस्ट है कौन सा नहीं है, you can utilize this. For example मैं चाहता हूँ यहाँ पे मैं लेमा का वी टू वर्जन और यहाँ से मैं फॉर एग्जांपल GPT 3.5 turbo use करता हूँ और मैं सेम क्वेश्चन दोनों को देने लगा हूँ। यहाँ पे ले जनाब, स्पीड 3.5 की ज्यादा है, इसने छोटी सी स्माइल कर दी है, क्यों? मेरा प्रॉम्प्ट चेक करें आप, समझ आई बात की कि नहीं आई? अब जीपीटी ने क्या किया है, उसको अपनी मर्जी से लिख दिया, कहता है अच्छा अच्छी बात है। वो नहीं होता आप किसी बड़े को कोई बात बताएं उसे पहले से पता और वो आगे से स्माइल कर दे, हाँ सही है। पंजाबी होता है बस कर टिका रहे, तो ये वही चीज है बेसिकली, उसने बस कर टिका रहे की बात बोली। So if you write a question like we did that here, copy paste, now we will see. तो ये हमारे पास बेसिकली आपको आंसर मिलेंगे, जो तेज होगा वो इस तरीके से आंसर दे देगा, जो काफी एनालिसिस करके दे रहा है it will take some time. So it you can actually compare two to three models here. तो कैसे करने हैं आपको पता है, कौन सा तेज है कोई बता सकता है? अगर आपको नहीं पता तो ये वर्ड बाय वर्ड आपको प्रिंट करके दे रहा था, साथ साथ सोच रहा था, यानी कि ਤੁਹਾਨੂੰ ਗੱਲਾਂ 'ਚ ਲਾ ਕੇ ਰੱਖਿਆ है, ਪਿੱਛੋਂ प्रोसेसिंग चल रही है, ये बातों में नहीं लगा के रख रहा, आपको कहता है wait, hold on, hold on, boom, ये लो आंसर। तो एक्चुअली दोनों सेम स्पीड पे काम कर रहे हैं, ठीक है। So that's how you can see कि यहाँ पे किस तरीके से आपको आंसर मिले और यहाँ पे किस तरीके से मिला। And this is the beauty. आपको नहीं पता ना यार कहाँ से यूज करें ChatGPT, पैसे नहीं है तो ये यूज करें, लेमा का चैट यूज करें, वर्सेल ए आई एस डी के यूज करें। और अगर आप खुद से यूटिलाइज करना चाहते हैं, um, लेमा 2 को, तो you can utilize that one as well. So ये AI news के अंदर नई चीज थी। इसके बाद हमारे पास एक और लेमा को आप अपने पीसी के अंदर यूटिलाइज कर सकते हैं by downloading the model. You don't need to internet, you don't need to have internet connection. वो लोग जिनके बहाने ही हैं कि साढ़े को इंटरनेट नहीं सही चल रहा, उनके लिए ये एक हगिंग फेस की रेपोजिटरी है द ब्लॉक के नाम से। वहां पे लेमा 2 13 बी चैट जी जी एम एल मॉडल आपके पास पड़ा हुआ है, ठीक है। अब इसको कैसे यूटिलाइज करना है, आपने सिंपली इस पेज पे जाना है। पेज पे जाने के बाद आप टोटली यहां से मॉडल्स को डाउनलोड कर सकते हैं। और अगर आपने ये भी नहीं करना, so there is another thing, let me show you that, just a minute. Replicate के नाम से एक वेबसाइट है, रेप्लिकेट डॉट कॉम। यहां पे जाएं आप, जाने के बाद आप सिंपली मॉडल्स को प्रॉम्प्ट देने के बाद यहीं पे यूज कर सकते हैं, डिफरेंट मॉडल्स को। लैमा हो सकता है, वो कोई भी हो सकता है। So you just need to provide the APIs, installation and the model name. तो आप यहाँ पे भी लैमा 2 को रेप्लिकेट के अंदर यूज कर सकते हैं। So this is another option. एक और चीज थी, just let me see, yes, आप अपने पीसी के अंदर कैसे यूज कर सकते हैं, वो लिंक मेरा गुम गया था, that here it comes.
सबके लिए चाहिए।
This is called text generation web UI, web user interface. इसका नाम है टेक्स्ट जनरेशन वेब यूआई। ये पड़ा हुआ है यार, कुछ करने की जरूरत नहीं है। यहाँ से आप डाउनलोड कर लें, अगर विंडोज यूज कर रहे हैं, लिनक्स यूज कर रहे हैं, मैक ओएस कर रहे हैं, इन तीनों को डाउनलोड करें, कोई भी आप जो यूज कर रहे हैं, इस यूआई को इंस्टॉल कर लें। आपके पास इस तरीके से वेबसाइट के ऊपर ओपन हो जाएगा, आप डायरेक्टली रन कर सकते हैं लैमा मॉडल या कोई भी मॉडल, सिर्फ लैमा नहीं, कोई भी textgeneration का कोई भी मॉडल अपने पीसी के अंदर। तो जस्ट इमेजिन अगर आप इसी बैक एंड पे इन चीजों को कनेक्ट करके लैंगचेन को आगे बता नहीं सकते कि यार ये इंटरफेस पे दो, जो हम बात कर रहे थे लैंगचेन की। तो ये सारे मॉडल्स हैं, ये सारे web user interface and software हैं जिनके थ्रू आप रन कर सकते हैं। And at the end you will have all these things in your hand. These, these are new things, uh, मतलब ये वो चीजें हैं जो रिसेंटली लॉन्च हुई हैं, और अगर आप इनके साथ अब नहीं खेलते तो बहुत लेट हो जाएंगे। तो गूगल सर्च इंजन बहुत पुराना होने वाला है, uh, वेरी सून। Uh, ये थी जनाब आज की AI news. होपफुली आपको मजा आ रहा होगा। आज तारीख है 21 जुलाई, 21 जुलाई की AI news है। बस वो पीछे जियो न्यूज़ या एआरवाई न्यूज़, क्योंकि मैं दोनों का नाम लूंगा भाई, बाद में मसला हो जाता है, अ, उनका म्यूजिक नहीं लगा हुआ, बाकी AI news ये लेवल की है। इसके अलावा जारी बात है, अ, बिंग इमेज क्रिएटर है, DALL·E 2 है, there are many other things जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है उसके ऊपर अभी डिस्कस करते हैं, and then we will see.